नमस्कार दोस्तों, आज ऐसे कई प्रकार की चीज़ें हैं जो अक्सर हम खाते हैं, लेकिन उसके बारे में नहीं जानते कि यह हमारे लिए क्या नुकसानदायक है, क्या यह हमारे शरीर में जाकर अनेक बीमारियों को उत्पन्न कर सकती है क्या। उसी तरह से हम आज आपको पाँच ऐसी चीज़ें बताएँगे जो आपके लिए काफ़ी खतरनाक है। जो सबसे पहला चीज़ है वह यह है कि नटमेग, जिसे जायफल कहा जाता है। जायफल भारत में मसाला में प्रयोग किया जाता है। अगर जायफल की मात्रा मसाला में ज़्यादा हो जाए तो उससे अलग अलग प्रकार की बीमारियाँ उत्पन्न होती हैं। जायफल में मिरिस्टिसिन नामक एक केमिकल होता है और यह मिरिस्टिसिन हमारे नर्वस सिस्टम को अफेक्ट करता है, जिसके वजह से अगर जायफल की मात्रा हमारे शरीर में ज़्यादा ली जाए तो उसके वजह से हमें वोमिटिंग की समस्या, हेलुसिनेशन की समस्या, पेट में दर्द बना रहना, हमेशा सिर दर्द रहना, इन सभी चीज़ों को सामना करना पड़ सकता है। और जो दूसरी चीज़ है वह यह है कि हमें हरा आलू को नहीं खाना चाहिए। कई लोग ऐसे होते हैं जिनके घर में आलू तो वो लाते हैं, लेकिन जो हरा आलू होता है उसको भी वह काट कर सब्जियों में डालकर प्रयोग करते हैं। लेकिन उनको मालूम होना चाहिए कि हरा आलू जो होता है उसमें क्लोरोफिल की मात्रा ज़्यादा पाई जाती है, इसलिए वो हरा रहता है। और दूसरी जो चीज़ रहती है वो रहती है सोलेनेस। सोलेने एक ऐसे केमिकल है जो हमारे लिए एक टॉक्सिक की तरह काम करती है और उसका ज़्यादा सेवन करने की वजह से हमें वोमिटिंग आ सकता है, पेट से संबंधित रोग उत्पन्न हो सकते हैं, हमें स्किन प्रॉब्लम देखने को मिल सकते हैं। यहाँ तक कि जो लोग बहुत ज़्यादा हरा आलू का प्रयोग करते हैं, जो हरा हो जाता है उसका प्रयोग करते हैं, तो, तो उन्हें पैरालिसिस, कोमा जैसी बीमारियों का भी सामना करना पड़ता है। और जो तीसरी चीज़ है जिसे आपको कभी नहीं खाना चाहिए वो यह है कि आपको जो मार्केट में एक मीठा बादाम होता है और एक कड़वा बादाम होता है, और अक्सर जो आलमंड होती है उसमें उसको कड़वे वाले बादाम को मिलाकर बेचा जाता है। तो कभी भी कड़वे बादाम को नहीं खाना चाहिए क्योंकि उसमें हाइड्रोजन साइनाइड की मात्रा पाई जाती है। साइनाइड, आपको यह ज़रूर जानकारी होगा कि साइनाइड एक ऐसी टॉक्सिक मटेरियल है जो हमारे शरीर के लिए बहुत ही नुकसानदायक है, जिसके प्रयोग करने की वजह से हमारी जान भी जा सकती है। तो हाइड्रोजन साइनाइड जो है कड़वी वाली बादाम में ज़्यादा पाई जाती है, इसलिए अगर आप कड़वी बादाम का ज़्यादा प्रयोग करते हैं तो इससे आपको सावधानी जरूर रखना चाहिए और कड़वी बादाम को प्रयोग नहीं करना चाहिए। चौथी जो चीज़ है जिसे आपको नहीं खाना है वह है राजमा, जो अच्छे तरीके से पके हुए नहीं रहते हैं। राजमा आज कई घरों में बनाया जाता है, लेकिन राजमा अगर अनकुक्ड है, पूरी तरह से पका हुआ नहीं है, तो वह आपके लिए एक जहर की तरह काम करता है, क्योंकि राजमा में लेक्टिन नामक का एक केमिकल होता है। लेक्टिन एक ऐसा केमिकल है जो हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को पूरी तरह खराब कर सकता है। इसलिए जो लोग राजमा खाते हैं उनको अगले दिन कॉन्स्टिपेशन जैसी समस्या को भी सामना करना पड़ता है, उनको पेट साफ नहीं होते, उनके पेट में गैस बनी रहती है। तो वह इसलिए बनी रहती है क्योंकि जो राजमा है अगर वह अच्छे तरीका से नहीं पका है तो उसमें लेक्टिन की मात्रा होने की वजह से उनको पेट से संबंधित चीज़ों को सामना करना पड़ता है। जो पांचवी चीज़ है वो यह है कि आपको ब्राउन राइस नहीं खाना चाहिए। ब्राउन राइस तो आयुर्वेद में कहा गया है कि यह बहुत ही अच्छा है, लेकिन ब्राउन राइस को प्रयोग करने का तरीका अगर आपको नहीं पता है तो वह आपके लिए खतरनाक हो सकता है। ब्राउन राइस में आर्सेनिक टॉक्सिक नाम का एक चीज पाया जाता है। आर्सेनिक एक टॉक्सिक सब्सटेंस है क्योंकि जब धान को उगाया जाता है, राइस को उगाया जाता है, उसमें अलग-अलग प्रकार के फर्टिलाइजर को प्रयोग किया जाता है। उन फर्टिलाइजर और पेस्टिसाइड्स में आर्सेनिक की मात्रा होती है। वही आर्सेनिक जब हमारे घर में चावल बन के आता है तो उसमें कुछ मात्रा में रहता है, तो ब्राउन राइस में वह ज़्यादा पाया जाता है। तो ब्राउन राइस को अगर आप अच्छे से धोकर, अच्छे से उबाल कर नहीं बनाते हैं तो वह आपके लिए खतरनाक हो सकता है। तो इन panch chizo को आपको ध्यान से देखकर खाना चाहिए। अगर आप इन panch chizo को खाते हैं तो अनेक प्रकार की बीमारियां उत्पन्न ho sakti है, आपको पैरालिसिस, कोमा जैसी बीमारियों को भी देखना पड़ सकता है। तो इन panch chizo को आप कभी भी नहीं खाएं और हमेशा ध्यान रखें। तो स्वस्थ कैसे रहें और हमें स्वस्थ रहने के क्या-क्या तरीके हैं, इन सभी चीज़ों को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं। धन्यवाद।